हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है गुर्पी सिंग और आप देख रहे हैं और रिव्यू प्रड़क्ट एंग बेस्ट डिल आज मैं आपके सामने रिव्यू लेकर आया हूं हल्दी रामकी नमकीन का यह नमकीन 10 रुपे वाली है और हम इसका कंपेर करेंगे कि कौन सी नमकीन कितने बजन की है सबल किन दस की है लेकिन इसका कंपेर किया जाएगा कि किसमे बजन जाना है चलिए शुरू करते हैं यह नमकीन मैने ठोक की दुकान से मंगवाई थी और देखते हैं समे कितना बजन है यह पंचनात्र क्नमकीन यह सॉल्टर पिनट्ट दसवाला यह है नट क्रैकर दस वाला अब दूसरी पेटी खुल कर देखते हैं इसमें क्या है इसमें यह भी सेम ही लग रही है इसमें है नमकीन पंजाबी दर का दस वाला खटा मिठा दस रुपे वाली नमकीन नवरतन दस रुपे वाला और नमकीन देखते हैं कौन कौन सी हैं इसमें यह पीनट मुझे नमकीन मिल नहीं रही है और बराइटी की यह है मुंग दाल दस वाली यह है चना दाल दस वाली इसमें और भी बराइटियां है जो मेरे पास अवेलेवल है मैं आपको वो दिखा रहा हूँ पंचरतन की नमकीन का वजन है दस रुपे में बीस ग्राम दूसरी है चटपटा चना दाल इसका वजन है दस रुपे में डालीस ग्राम यह है नट क्रेकर हल्दी राम का इसका वजन है चालिस ग्राम मूम दाल का वजन है पैंतिस ग्राम नावरतन का वजन है दस रुपे में चालिस ग्राम यह खटा में ठेका वजन देखते है कितना है चालिस ग्राम और यह लास्ट में है पैंतिस ग्राम इन सभी में से वजन चटपटा दाल का सबसे ज्यादा है और सबसे कम बीस ग्राम पंचरतन वाली नमकीन है तो इस रुपे में आपने देखा कि हल्दी राम की नमकीन 20 ग्राम से लेकर वह भी 10 रुपे में अगर आप आगे भी ऐसी कमपेरिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर बने रहें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें मैं आगे भी ऐसी कमपेरिंग वीडियो दाता रहूँगा ये कमपेरिंग वीडियो होगी रेट और वेट के कोडिंग जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा कि कम से कम नमकीन 20 ग्राम और जादर जादर नमकीन 42 ग्राम है इससे आपको ये फाइदा होगा कि आप रेट और वेट के कोडिंग चीजे परचेस कर सकते है प्लीज आप मेरे चैनल को सस्काइब करें और शेयर करें थैंक यू